राधे राधे जी, आप सभी का बहुत स्वागत है मेरे channel Vastu tips for home में। दोस्तों, महाशिवरात्रि का दिन बहुत बड़ा दिन माना जाता है और इस दिन बहुत ही सर्वार्थ सिद्धि योग बनने जा रहा है, शिव योग बना हुआ है और भोलेनाथ की कृपा होने जा रही है। इस योग में अगर आप भगवान शंकर का पूजन करते हैं तो यकीन मानिए जीवन में चल रही सभी परेशानियों से छुटकारा मिलता है और जो भी आपकी मनोकामना है वो अवश्य ही पूरी होती है। दोस्तों, इस उपाय को आप किसी भी मनोकामना के लिए कर सकते हैं, विवाह के लिए, नौकरी के लिए, पति पत्नी में प्रेम बढ़ाने के लिए या गृह गृहस्थी में सुख शांति के लिए, लक्ष्मी प्राप्ति के लिए यानी धन प्राप्ति के लिए भी इस उपाय को कर सकते हैं। दोस्तों, उस उपाय को जानने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, बगल में बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे मेरे आने वाली सभी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। दोस्तों, महाशिवरात्रि पर चार पहर की पूजा का सबसे अधिक महत्व बताया जाता है। अगर आप सुबह और शाम दो पहर भी भगवान शंकर का पूजन कर लेते हैं पूरे विधि विधान से तो यकीन मानिए आपकी जो भी मनोकामना है अति शीघ्र पूरी होगी। दोस्तों, इस दिन भगवान शंकर का पूजन पंचामृत से अवश्य करें और साथ ही जो भगवान शंकर की प्रिय वस्तु है भाँग, धतूरा, बेलपत्र मतलब फल, फूल तो अवश्य ही चढ़ाएँ। साथ ही भगवान शंकर को आपको एक वस्तु का भोग अवश्य लगाना है। आप अपनी किसी भी मनोकामना के लिए कर सकते हैं। आपको दो केले लेने हैं और उनको काट कर आपको शहद में मतलब शहद लगाकर अपनी मनोकामना बोलते हुए सात बार शिवलिंग पर चढ़ाना है, यानी आपको भोग लगाना है। दोस्तों, बहुत से लोग कहते हैं कि देखिए, भगवान शंकर को कटा हुआ फल या कोई भी वस्तु कटी हुई नहीं चढ़ाई जाती, लेकिन दोस्तों, हम भगवान शंकर को चढ़ा नहीं रहे, उनको भोग लगा रहे और भोग देखिए, काट कर ही लगाया जाता है तो आपको दो केले लेने हैं, उनको छोटे छोटे पीसों में काट लेना है और शहद लगाकर आपको अपनी मनोकामना बोलकर सात बार शिवलिंग पर चढ़ा देना है और बचे हुए प्रसाद को स्वयं ग्रहण करें। पति पत्नी में नहीं बनती या आपस में प्रेम नहीं है तो पति पत्नी दोनों अवश्य ही उस प्रसाद को ग्रहण करें। जिस भी कार्य में आपके बाधा आ रही है, जिस भी मनोकामना के लिए आपने इस उपाय को किया है तो प्रसाद को आपको अवश्य ही ग्रहण करना है। देखना आपकी जो इच्छा है वो अवश्य ही पूरी होगी। भोलेनाथ की कृपा आपके ऊपर अवश्य ही होने वाली है। आपके घर में सुख समृद्धि का आगमन होगा। घर में जितने भी वास्तु दोष हैं, ग्रह दोष है, वो अवश्य ही दूर होंगे। दोस्तों, वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज इसको लाइक शेयर जरूर करें। आप सभी को जय श्री राधे।